हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे हेल्थ इस वेल्थ तो ये शॉर्ट एक वीडियो है एलक्ती पेपर FSCM स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने इस पेपर को चूज किया है उनकी उपर क्या amendments हैं क्या updates हैं और किस तरह से हम इसमें अच्छा secure कर सकते हैं मैं बहुत short रखूंगा इस वीडियो को तो ये वीडियो वही देखें जिन्होंने अलक्ती पेपर FSCM CA final में opt किया है बाकी ये वीडियो न देखें ठीक है चलिए तो सबसे पहले क्या ये possible है बिलकुल possible है क्यों नहीं है possible आप देख सकते हैं जहां पर FSCM में 92 marks highest है और next item में भी 91 marks हाइस है तो definitely बहुत लोग बोलते है theoretical paper है इसमें इतने marks नहीं आते हैं बिलकुल अगर आप उसको practical तरीके से पढ़ेंगे तो आपको theoretical paper नजर ही नहीं आएगा ठीक है फाइन सर और SFM में तो बच्चे अच्छा करी रहें और अगर इसमें भी अच्छा करने लगे तो सोने पर सुआगा हो जाएगा उनका group तो clear होई जाएगा वो CA तो बनी जाए ठीक है फाइन तो approach कैसे किया जाए तो सबसे पहले मैं कहता हूँ अपने class के जो material है उसे कम से कम 5 times आप revise करें 5 times revise करेंगे तो आपको उसमें 1000 से ज़्यादा concepts मिलेंगे वो भी आपके साथ साथ revise हो जाएगे open book exam है जहां पर आपको hard work की जरुवत नहीं होती है smart work की जरुवत होती है तो आप revision कोई याद नहीं करेंगे कोई आप उसमें memorize नहीं करेंगे चीजों को बस understand करेंगे और यह समझेंगी कौन सी चीज कहां पर आपको मिलेगी ठीक है सर उसके बाद आपके पास time है तो आपक चाहिए वो compilation देखना चाहिए क्योंकि देखे जब class में हम पढ़ते हैं तो हम एक chapter का या एक case study करते हैं जब आप एक साथ compilation देखते हैं तो उसमें सब mix होता है तो थोड़ा सा जो वो game है वो हम class में perform नहीं कर पाते हैं मतलब वो चीज हमारी class से रह जाती है because हम chapter wise चीजों क उठाते हैं और जब आप past years करते हैं तो एक साथ सब mix होकर आता है तो वो जो exercise है वो कहीं न कहीं आप खुद करनी होती है ठीक है sir तो आप past years करेंगे कहां पे मिलेगा यह सारा चीज वो मैं आपको बता दूँगा amendment plus new questions कुछ जो amendments हैं plus जो नए questions हैं वो मैं आपको हैं अगर यहां पर यह बताने वाली बात हैं जिन्होंने पुराने students हैं जो मुझसे पहले FACM ले चुके हैं और जो उनका exam अब आने वाला है उनके लिए दो chapter और add हो गए हैं chapter का नाम है factoring और leasing I hope आप लोग ने यह chapter कर लिया होगा और हम लोग ने भी उस चीज का classes भी आपको provide कर दिया होगा factoring and leasing both are 100% practical chapters और इसके उपर definitely आप जो class में ने करा है वही questions आपको exam में मिलेंगे आप देख लीजेगा बस आपको वहाँ पर apply करना है अपना दिमाग और leasing और factoring and questions आप 100% secure कर लेंगे एक चीज और जो पुराने students हैं उनको banking part 1 chapter नहीं करना है यह हमारे syllabus से हट चुका है banking part 1 हलाकि जो latest batch है उस पे मैं उस चीज को हटा के दे रहा हूँ उस चीज को मैं उस पूरे video से उस पूरे cover से मैंने delete कर दिया है बट जो पुराने students है जिन्नोंने banking part 1 chapter मेरे से किया है उनको आगे वाले exam में banking part 1 chapter नहीं करना है ठीक है sir फाइन अच्छा एक चीज यहां पर और होई है बीच में कि जब मैंने classes लिया था और जिनको books हमने provide किया है institute ने कुछ study material में changes कर दिये है ठीक है फाइन तो आपको क्या करना है आपको अपने study material को भी एक बार जरूर देखना है वो past years ICI में cover है जो मैंने सारे ICI का compilation दूँगा उसमे study material भी होगा इसमें क्या होगा इसमें क्या होगा अगर कोई आपको points नए नजर आते हैं हाला कि उसके chance 0% है मैं कह रहा हूँ क्योंकि चीज वही है बस इधर उधर उन्होंने कर दिया है चीजों को मैंने थोड़ा उसक खुद करना है यह मैं नहीं करूँगा खुद आपको करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा उन्होंने language थोड़ा सा change किया है in case in case बच्चे पूछते है के exam में सर्क कौन सा language लिखना चाहिए जो मैंने आपको material दिया वो भी ICI का ही language है ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं आपको जो ठीक लगेगा वो यूज कर लीजेगा fine तो ये मेरे तरब से एक brief explanation था FACM के उपर बिलकुल घबराने की जरुवत नहीं है बहुत अच्छा आप कर रहे हैं जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे करी है बस ये सब कुछ है जो exam में देने वाले है इससे ज्यादा और कु है वैसे वैसे follow करते रहिएगा ठीक है fine तो I hope ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा और आप हमेशा जिन्देगी में आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे जहां चाह है वहीं रहा है forward ever backward never ठीक है बाकी ये video सिर्फ उनके लिए था जिन्होंने class ले लिया है या जो ल बनाया हुआ है latest analysis देखेगा latest analysis में आपको वीडियो मिल जाएगा which paper to choose FACM और RM मतलब risk management दोनों ही finance career है बट उसके लिए मैं आप यहां पर नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैं बार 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 बो चीज़े बोल चुका हूँ अलग-अलग videos में अभी ये video सिर्फ उनके लिए थ अब follow कर लिजेगा ठीक है fine चलिए all the best याद रखेगा वक्त का तकाजा है लहरो से जूझना सीखो कब तक चलोगे किनारे किनारे सागर को चीरना सीखो तो जिन्दिगी में आपको हमें शागे बढ़ना है positive रहना है और हमेशा स्वस्त भी रहना है fine sir thank you दो मिनेट है आपके पास पता है दो मिनेट में जिन्दिगी नहीं बदलती पर दो मिनेट में लियावा फैसला आपके जिन्दिगी जरूर बदल सकता है और जब सवाल 100% marks with target करोर प्लस salary in finance हो तो दो मिनेट देना तो बिलकुल बनता है जिस तरह से बिना पैट्रोल के कार नहीं चल सकती उसी तरह से बिना finance के company का चलना ना मुंकिन है एक अच्छी financial management हो तो company first से अर्ज तक पहुंच जाती है और अगर financial management पूरी निकली तो company इतनी अर्ज से first अगा जाती है तो हो जाये तयार आप भी उन लाखों student में से जिन्होंने वर्ल्ड के one of the toughest course CA में 100% mark secure किया in CA final SFM जहां students को CA pass होने की फिकर होती है वहीं हमारे students कई बार All India Rank 1 लेकर आए जहां students को आर्टिकल शिप में 50,000 per month stipend with Saturday Sunday off मिलता है in investment banking firm जहां CA clear करने के बाद हमारे students वर्ल्ड की one of the best companies में recruit किये जाते हैं हमारे students को यहाँ पता होता है how to trade in stock market, how to attend annual general meeting, voting power का कैसे use किया जाये, dividend कैसे receive होता है और nifty और sensex किस तरह से fluctuate करता है, price क्यों up and down होते हैं, इन सारे knowledge हमारे students को होती है तो यह सब जानने और समझने के लिए आप भी उन लाखों students में हो जाये शामिल with most extensive path breaking coverage of more than 1000 concepts with live stock market practical knowledge with 0% doubt aim तो अगर आपको finance से प्यार है और stock market आपका passion है तो यह सुनहरा मौका हाँ से जाने मत दीजिए मैं आदित्य जैन अपने 15 साल के teaching experience के साथ आपको पढ़ाने आ रहा हूँ with motto of learn more, earn more, the more you learn, the more you earn तो याद रखिएगा, वक्त सबका आता है, कोई विखर जाता है, कोई निखर जाता है आज पसीना नहीं बहाया, तो कल आसु बहाने पढ़ेंगे make the rest of your life, best of your life, जितना कटिन संघर्स होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी तो आपके इस valuable समय के लिए, thank you so much याद रखिएगा, सफलता एक दिन में नहीं मिलती, मगर ठान लो, तो एक दिन जरूर मिलती है तो आदित्यजैन.com में जाईए और वहां से अपने finance, career के शुरुआत कीजिए wish you all the best, thank you so much